हेलो फ्रेंड्स तो वेलकम बैक टू बोल भाई फूडी मैं हूँ धीरच कॉलकता से और मेरे पीछे आप देख सकते हो बिस्व बांगला गेट है और यहां का जो हैंगिंग रेश्टरांट है बहुत ही फेमस है फ्रेंड्स तो आज आ गए है यह प्लेस को एक्स्प्लोर करने के लिए इस प्लेस की खासियत यह है कि बीचो बीच न्यू टाउन के बीचो बीच में यह एक हैंगिंग रेश्टरांट है और यहां पे नॉन व महुल है और कैसा यहां का खाना है सब आपको बताएंगे तो चलिए मेरे साथ और गाइस बोल देता हूं चैनल पर अगर नए हो तो भाई सब्सक्राइब करना है लाइक करना है और जो भी मेरे एक्जिस्टिंग वीवर्स है अगर आप लोग यह वीडियो देख रहे हो तो भाई लाइक करना ही है और कमेंट्स करना ही है तो चलिए चलते हैं और आपको दिखाते हैं तो भाई रेस्टरोंट के अंदर आ गये हैं और जो व्यूज है बहुत ही शांदार व्यूज है सिटी के इतने अच्छे व्यूज आ रहे हैं भाई मैं तलकता से हूँ इतना टाइम से इस प्लेस पे हूँ लेकिन ऐसा व्यूज मैंने आज तक एक्स्पिरेंस नहीं किया है तो भाई खाना तो हम खाएंगे उसके पहले अगर व्यूज बता दूँ तो जो भी मेरे फ्रेंड्स है जो भी सब्स्क्राइबर्स हैं क्यालकटा से हैं अगर आप लोग ने ये प्लेस अगर चेकाउट किया तो जरूर कमेंट करो और नहीं अगर आए हो तो भाई एक बार आपको आना बनता है और कोई बहार से अगर आ रहे हैं तो डेfinetly ये प्लेस को देखो भाई व्यूज जो है बहुत स्पक्ताकुलर व्यूज है तो पूरा आपको लोग है पूरा आपको दिखाते हैं और देखिए पूरा क्या सीन है पूरा क्या मौहल है तो भाई जो पू देख सकते हो जैसे कि यह बेंगॉली कपल है जैसे बेंगॉली में शादी कैसे किया जाता है उसके बारे में डेपिक किया जा रहा है यहां पर आप देख सकते हो हमारे सौरफ दा सौरफ गांगुली हमारे क्रिकेट के शान तो उनका एक बहुत ही अच्छा मेरे को लगता है यह 3D kind of painting है तो भाई व्यूज जो है ना यहां के बहुत अच्छा व्यूज है एक तरफ में भाई paintings वगरा है और एक तरफ में आप देखोगे तो पुरा city का पुरा नजारा है तो भाई यह देख सकते हो तो भाई यहां भी यह से देख सकते हो बाई चन भुटिया का replicate मेरे क है और बाकी जितने मेरे को लगते जो sports person है सब कहीं नहीं कहीं क्याकटा से बिलॉंग करते हैं तो भाई प्लेस इस डेफिनेटली ओसम भाई लंच टाइम इस दा बेस्टो कम एर इविनिंग में भी है 7-10 डिनर है लेकिन यहां पर भाई इतना अच्छा व्यू अना वाई फ्रेंड्स हो फामिली हो कपल हो यहां बैटके अराम सुच्छिल कर सकते हो इतना अच्छा व्यू के साथ में जो है आप खाना एंजॉ तो खाना भी खाएंगे और उसका रिव्यू भी देंगे तो भाई पहले व्यूज चेक आउट करते रहो कि अब में तो ड्रिंग्स में मंगाया ते इनका यह आम पन्ना जूस कच्छा केरी उसके पल्प से बनता है तो और भी जगह मैंने पिया है तो उसका टेस्ट चटपटा टेस्ट आता है चटपटा भी आता है स्वीट भी आता है व्यूज अबश्य नहीं था इसका तो मैं इसको अगर रेटिंग दू या फिर मैं इसके लिए बोलू तो मेरे लिए ये आइवरेज था बाकी बहुत सारे और भी ऑप्शन्स हैं ड्रिंक्स में तो आप वो भी ट्राइ कर सकते हो लेकिन मेरे को ये जो इनका ड्रिंक था वो थोड़ा आइवरेज लगा तो फ्रेंड्स आ गया हमारा खाना एक स्टार्टर की आइटम है एक मूडल मंगाया है एक इनका वेज में ये टका टक है मिक्स वेज जैसा तंदूरी रोटी है प्लें और ये है तंदूरी रोटी बटर देखके तो अगर खाना देखके अगर मैं आपको बताओं तो जो आप देखोगे ना तो उतना attractive नहीं लग रहा है तेस्ट कैसे होगा मैं नहीं बता सकता और यह noodles जो है तो noodles भाई chili garlic noodles है तो noodles भाई बहुत ही अच्छा लग रहा है गलर बहुत अच्छे से हमें यह मैंने को aları कर रहा है और जो इनको यह टका टक mean basic यह देख सकता और ऩृट गुरेवी के अंदर में और इत्सक्रात्रा प्रषद को तेस्ट करके आपको बताते हैं इनका अब आप आप को आप दही के अपुरिक है कभाब के बारे में अगर बोलूं तो जो अंदर धए की कैंसिस्टेंसी हो आप काफी थिक है अच्छा है सिंपल है धाई थोड़ा से मीठा साइड पे है और जो मेरे को एकदव डिसपॉइंट करती है वो है चट्नी तो जो धाई की कबाब के संग में जो चट्नी आती है ना गाइस वो मिंट वाली चट्नी रहती है उसका कलर ही एक अलग रहता है क्रीम बिंदे के और य से भाई नूडल्स अच्छा है लेकिन नमक कम है इसके अंदर में चुली गालिक नूडल्स मंगाया है हमने तो स्पाइसी भी है पट जैसी खाया तो नमक कम था तो भाई थोड़ा एक थोड़ा अलग सा रियाक्शन आ गया तो वाकी विंदे विनेगर विनेगर डाल के मैंने ठीक कर दिया तो फॉल्ट भी आप डाल सकते ओपर से लेको नमक कम लगा बाई की भाई रिव्यू अच्छा है इस वेरी नाइस मोटा नूडल्स है स्पाइसी है से वेजी वगर आप देख सकते हो दिया वह है और अच्छे से कुक किया वह है और लुक्स एक्ट्राक्टिव अलसो तो भाई अगर बात करें वेस्ट अका टेक थीना तो मेरा जो परस्तल ओपिनल में वह वह आप लोग को देता हूं तामाटर जो है थोड़े से खटे हैं तो इसलेवे मेरे को थोड़ा खटा पर्ण का टेस्ट आ रहा अदर्वाइस जो मिक्स वेज है भाई सब्जी सारी बहुत करंची है सारे जोनके मसाले वगर है गरम मसाला है और भी जो अलग टाइप के मसाले है सब के टेस्ट बहुत अच्छे आ रहे है अब एक बाइट बना के खाते होना तो वो स्पाइसीने साता है इस जास्ट आट कि टमाटर अच्छे शूट में लगे हैं तो यह चीज मैं यहां बोलना चाहूंगा कि भाई पैसे व्यू के हैं एक बार और आपको कैमरा टन करूंगा और दिखाऊंगा कि भाई क्या स्प्क्टाकुलर व्यू है यहां पे और कैसे व्यू में हम बैटके खाना का रहे तो भाई अगर ओवराल रिव्यू दे दूँ यहां का एक वर्ट के अंदर में खाना और सब कुछ देखे तो इट वस ओसम क्योंकि भाई पहले बोल देता हूं पैसे हम दे रहे भाई व्यू के इतना अच्छा व्यू है यहां पे और जो खाना का जो अलोगर जो टेश था मैंने आपको बताई दिया इतना जादा बहुत ग्रेट नहीं था लेकिन ऐसे महौल में ऐसे जगर पे बैटके खाने का जो भाई एक आनन्द आता है वो एक अलगी था और मेरे सामने भाई सोफा बगर अभी लगी भी है तो अराम से यहां बैटके च चैनल पे नए आए हो तो भाई सब्सक्राइब करो भाई जो भी जगा जाता हूँ खुद से जाता हूँ कोई पेड प्रमोशन नहीं है तो आप लोग अगर सब्सक्राइब करते हो लाइक करते हो अगर कमेंट्स करते हो तो भाई मोटिवेशन मिलता है और ऐसे प्लेस आप आप लोग के लिए एक्स्प्लोर करने का मन करता है यह प्लेस में स्पेशली इसलिए आने वाला था कि यूटूब में बहुत सारे वीडियो से हैं पट नॉन वेज की उपर में था तब भाई बोल भाई फूडी का तो काम ही है वेज फूड कावर करना तो अब इसको रखते ह हुआ हुआ है